क्या बात है, आज आप लोग पंखा वंखा सब चला दिए आते आते। थोड़ा सा हो गया, थोड़ा सा बंद कर दीजिए। नहीं, जिस दिन मैं अपने तरफ़ यहाँ पे फ़ैन या एसी लगवा लूँगा ना, फिर आप लोग पंखा चलाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बंद करो। हाँ? अच्छा देखो, यही तुम्हारे घर पे अगर मैं आ जाऊँ तो थोड़ा सा रेस्पेक्ट तो बढ़ ही जाएगा। हैं? अपने भले तुम वो गर्मी में रह लोगे, सर क्या, अरे फ़ैन लगाओ सर को। हाँ पंखा ऑन कर दो, है कि नहीं? यहाँ उस, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सर पसीने में है, गर्मी लग रहा है, सर आप लाइट और जला लेते हो और एनर्जी आपके ऊपर पड़ता है, आप परेशान हो, आप लोग मज़े में हैं हैं? पूरा रिवर्स है है कि नहीं? यहाँ ऐसा लगता है ना कि सीधे आप एक नहीं होता है कि वो ग्राहक दुकान पे जा रहा है अपना, दुकानदार से कोई मतलब नहीं है, सामान खरीद लिया उससे मतलब है, सामान अच्छा मिलना चाहिए बस, है कि नहीं? उस दुकानदार से कोई मेरा नाता वाता नहीं है, वो वाला चीज़ है। हाँ? देखो जगह, आदमी वही है, इंसान वही है, जगह बदल गया, उसके सम्मान बदल गए, नज़रिया बदल गया, है कि नहीं? होता है कि नहीं होता है? और ऐसा तो मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे साथ ही सिर्फ़ हो रहा है, आपके भी साथ होगा, आपके पेरेंट्स के साथ भी होता होगा, जगह जगह की बात है, होता है ऐसा। बाकी आप समझदार हैं तो थोड़ा सा रहम कीजिए आप लोग, फ़ैन मत चलाइए तब तक जब तक मैं यहाँ एसी नहीं लगवा लेता। तो जिस दिन मेरे यहाँ, मेरे सामने फ़ैन चलने लगेगा, मैं भी थोड़ा सा सुकून में रहूँगा, तो आप फ़ैन चलाना, एसी चलाना। मैं तो इसी साल बात कर रहा था, फाइनल बात भी हो गया था एसी इसमें लगवाने का, लेकिन दो प्रॉब्लम आ गया। एक तो ये पूरा कंप्लीट लॉक नहीं है, तो फिर इसमें वो फिर शीशा वीसा लगवाना पड़ेगा, तो फिर उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, फिर क्लास डिस्टर्ब होगा, तो उसके वजह से आदमी रुका हुआ था। और अभी जैसे कि मई कंप्लीट होने जा रहा है, ऑलमोस्ट आधा तो वहीं गया, फिर जून जुलाई दो महीने के लिए तो क्या फिर अगले साल लगवाया जाएगा। तो पढ़ने आई हो कि एसी में बैठने आई हो? हमारा क्लास निकल जाएगा, तुम्हारा क्लास निकल जाएगा तो हम क्या करें इसमें? मेरा दोष है। चार साल पहले जो हमसे पढ़ा है वो कहता है कि सर आप उस टाइम पे हमारे क्लास में डिजिटल बोर्ड नहीं था, हमारे क्लास में क्यों नहीं था? हम उस टाइम पे भीख मांगे थे। आप आप सोचिए कि आपका फ़ी कितना था, आप तीन हज़ार रुपये देकर पढ़ते थे, आज वाले बच्चे पाँच हज़ार रुपये देकर पढ़ते हैं मेरे पास, तो उनको कुछ तो अच्छा मिलेगा। आने वाले टाइम में जो बच्चे पढ़ेंगे वो दस हज़ार देकर पेमेंट पढ़ेंगे, तो दस हज़ार दे करके पढ़ेंगे तो उनको ऐसे मिलेगा। आप पैसे खर्च करोगे तो सुविधाएँ बढ़ेंगी, सुविधाएँ नहीं, शिक्षा जो है वो दान का चीज़ है। मैं आपको दो फार्मूले के जगह चार फार्मूला पढ़ा सकता हूँ भाई, दो चार एक्स्ट्रा पढ़ा सकता हूँ, तो मेरी मर्ज़ी है, वो मेरे अंदर से आपको मिल सकता है। लेकिन आप कहो कि सर एसी दान कर दो, पंखे दान कर दो, ये पैसे से आते हैं भाई। मेरे अंदर तो कोई फैक्ट्री है नहीं कि जैसे ही मुँह से बोला एसी निकल गया, या बोल रहा हूँ तो ठंडी ठंडी हवाएँ निकल रही हैं, मधुर एकदम, क्या ऐसा तो नहीं हो सकता ना भाई। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो पैसे से ही पूरे हो सकते हैं, है कि नहीं? समझ में आ रही बात? तो आप इस बात का ख्याल रखें।
और बेसिकली मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को इन सब चीज़ों की आदत हो, कुछ चीज़ों में को लेकर के पैसे खर्च करने की भी हैबिट होनी चाहिए। सुनाई दे रहा है आप लोगों को? हाँ तो मैं क्या कह रहा था? तो जीवन में पैसे कमाना तो क्या करोगे? उसको जीवन में पैसे कमाओ तो उसको क्या करो? मैं क्या बता रहा था? उसका सारा आप लोगों को समझ में नहीं आया? क्या समझ में आया? कि जीवन में जब पैसे कमाओ तो उसको खर्च भी करो। जब लगे कि यहाँ पे खर्च करना चाहिए तो करना चाहिए। आई बात समझ में? मरे जा रहे हैं, घिसे पीटे जा रहे हैं, हमर पोतवा के नौकरी कैसे होई, हमर पोतिया कैसे जीही, हैं? हमर बेटवा कैसे पढ़ी, हाँ बेटवा के पतोहिया कैसे, हैं मरा हिंगा। आ तू रोज नून रोटी खींचा, जईबा इसी करते करते एक दिन। ठीक है? तो आप लोगों को एक चीज तो मैं कहना चाहूंगा, अगर आपके पेरेंट्स में अगर ऐसा कुछ है, नहीं है तो फिर अच्छी बात है, अगर है तो आप लोगों को मैं एक राय देना चाहूंगा कि जब भी पेरेंट्स आपके पीछे पीछे अगर कुछ अच्छा खासा पैसा खर्च करें तो आप लोग उसमें से कुछ पैसे इकट्ठे कर लो, बचा लो और अपने तरफ से उनको कुछ ले जाए गिफ्ट कर दो। वो अपने लिए अगर कुछ नहीं कर रहे हैं तो तुम ऐसा कर सकते हो, अगर तुम्हें समझदारी है, ये बात सही से समझते हो तब पैसे इकट्ठे कर लो कुछ। हाँ हो सकता है अब मम्मी के पास वो गिने चुने चार सात वो साड़ियाँ हैं, चार सात मतलब ढेर हो गया क्या, पहले ही मैंने ढेर कर दिया, खैर कोई बात नहीं, मतलब जो भी है वो उस तरीके से रेगुलर वही पहननी है, जो, जो भी अच्छा आपको लग रहा है उनको कुछ गिफ्ट करना चाहिए, कुछ ऐसा देना चाहिए। अरे देखो बता रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ ना, जब हम छोटे होते हैं तो माँ बाप हमको खेलने के लिए क्या देते हैं, खिलौने देते हैं। जब वो बूढ़े हो जाते हैं ना भाई, तो वो बच्चे हो जाते हैं, तुम बड़े हो जाते हो, तो एटलीस्ट जो बूढ़े माँ बाप, जो दादा दादी होते हैं ना, वो बच्चे ही होते हैं। और उस टाइम पे आपको खिलौने के रूप में उनको कुछ दे दिया करो, गिफ्ट दे दिया करो, सम्मान दे दिया करो, क्या दिक्कत है, अच्छी चीज़ है। देखो हमारे इंडियन कल्चर में ये जो सामंजस्य बैठा है ना कि मतलब लोग कहते हैं कि अभी बचपन में हम लोगों को माता पिता केयर करते हैं, अभी हम लोगों को सिखाया जाता है कि माता पिता का, बड़े बुजुर्ग का, बाबा का केयर करो। ये जो कल्चर है बड़ा अच्छा है, खूबसूरत है। वेस्टर्न कल्चर अपने वो अलग हिसाब से अलग है, हम लोग भले उसके तरफ अग्रसर हैं, उसके तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये चीज़ नहीं होना चाहिए उतना। मतलब हम लोग का कल्चर अपने आप में खूबसूरत है, अगर सही से देखोगे तो बड़ा अच्छा चीज़ है, ठीक है। क्योंकि नेचर क्या दिखा रहा है कि आपका भी एक दिन ऐसा आएगा जब आप खुद से नहीं कुछ कर पाओगे, नहीं चल पाएंगे आप, ठीक है। और देखिए आसपास में बहुत सारे लोग जो वृद्ध होते हैं, ओल्ड एज के होते हैं काफ़ी, उनको देखिए, ऑब्जर्व कीजिए और अपने आप को उसमें रख के इमेजिन करिए कि अगर मैं ऐसा हूँ। जैसे आप सोचते नहीं हो कभी ऐसा कि मैं जब बूढ़ा हो जाऊँगा, लाठी पकड़ लूँगा, अगर उस समय तक मैं जीवित रहा और वैसी स्थिति मेरी आ जाएगी, मैं जब बूढ़ा हो जाऊँगा, बुढ़िया हो जाऊँगा, हो जाऊँगी, जो भी है, अपने हिसाब से सोच लेना, तो हो जाऊँगा, हो जाऊँगी, जैसे आप इस तरीके से आएगा तो आप चाह के भी नहीं दौड़ सकते हो। अभी मन के अंदर एक क्षण के लिए सोचो, अभी अब मैं कहूँ कि चलो दौड़ते हैं, दौड़ सकते हो कि नहीं दौड़ सकते हो? लेकिन आज से सत्तर साल बाद मैं कहूँ चला जाए दौड़ा जाए, आप चाह नहीं, मन तो कर सकता है, मन कर सकता है कि दौड़ना चाहते, नहीं दौड़ सकते। समझ आ रही बात? एक अंकल थे रेलवे कॉलोनी में, छोड़ो हटाओ रहने तो बहुत हो गया, आज केमिस्ट्री क्लास में यही से भाषण चल जाएगा बेकार का फालतू का। हाँ बताओ, ये हो गया था सब, ये होमवर्क कंप्लीट हो गया था। चलो ये बता दिया था मैंने। वैसे ये वाला, इसमें कोई पूछना है आपको? कोई पूछना है तो पूछ लो आप, आगे चलते हैं। इसमें इसमें अगर कोई कुछ पूछना है तो बोलिए। चार नंबर बोले तो ये वाला, अच्छा और कोई? चलो भाई ये वाला यहीं पे कर लेंगे क्या? चलो ये वाला यहीं पे करते हैं, सही है? सुनना ध्यान से, क्या लग रहा है? प्रिंसिपल चेन कैसे सेलेक्ट करते हैं? मल्टीपल बॉन्ड को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि यहाँ तो फंक्शनल ग्रुप है नहीं, तो मल्टीपल बॉन्ड पे सीधा जाते हैं। तो देखो मल्टीपल बॉन्ड यहाँ पे कौन सा दिख रहा है? ट्रिपल बॉन्ड। अब देखो इसमें ध्यान ये रखना है कि देखो यहाँ पे एक कार्बन है, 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 और बाकी तो इधर बताना नहीं मुझे। आई बात समझ में? तो ये आपका क्या हो गया? नंबरिंग वन, यहाँ से नंबरिंग में दे सकता हूँ क्या? ये क्या हो जाएगा? टू, ये वाला three, four, five, six, seven, eight. इससे लॉन्गेस्ट चेन भी नहीं है, तो ये मल्टीपल बॉन्ड लेते हुए, ट्रिपल बॉन्ड लेते हुए और लॉन्गेस्ट चेन हम लोग का ये हो गया, तो सिलेक्ट हो गया प्रिंसिपल चेन, नंबरिंग हमने डाल दिया है। अब आते हैं नोमेनक्लेचर पे, सबसे पहले लिखते हैं two degree prefix for side chain. तो ध्यान से देखना, ये आपका है सी एच थ्री, ये आपका है सी एच टू, ये आपका है सी एच टू, क्लियर। अब ये तीन कार्बन और सात हाइड्रोजन, ये है प्रोपाइल, और कौन सा? नॉर्मल प्रोपाइल। क्या है? C H two, C H two, C H three normal propyl, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो प्रोपाइल ही सीधे लिख सकते हो। तो क्या लिखा जाएगा? फाइव पे आ रहा है ना, तो लिखो फिर फाइव पे आपका क्या आ रहा है? प्रोपाइल। और कोई साइड चेन तो है नहीं, तो पेरेंट चेन में आ जाओ। तो वर्ड रूट आठ कार्बन के लिए कितना होता है? ऑक्ट। हर जगह सिंगल बॉन्ड तो है नहीं, ट्रिपल बॉन्ड है। पोजीशन क्या है इसका?
तो ऑक्ट पोजीशन के साथ टू आइन वाई एन ई और कुछ बचा क्या? इसके अंदर कोई फंक्शनल ग्रुप है नहीं तो यही हो जाएगा हमारा नाम five propyl oct two yne. थोड़ा जल्दी जल्दी आप लोग फास्ट फास्ट समझ जाइए ना, दिमाग थोड़ा विकसित करिए आप लोग। जल्दी जल्दी खत्म करके मेरे को क्या बोलते हैं आईयूपीएसी खत्म करके फिर इलेक्ट्रो पे आना है और नोमेनक्लेचर बीच बीच में प्रैक्टिस करते रहना। जब पूरा ठीक ठाक नोमेनक्लेचर प्रैक्टिस हो जाएगा, बहुत अच्छे से हर तरह के कंपाउंड का करने आ जाएगा तो उसके बाद पता है आपका जीओसी स्टार्ट होगा। रियल जो केमिस्ट्री ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वहाँ से स्टार्ट होगा। तो फिर हम लोग वो करेंगे। तो फिर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री केमिकल काइनेटिक्स वो दो चैप्टर खत्म करेंगे, फिर उसके बाद जो है सो कि जो बचा हुआ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पार्ट उसको खत्म करेंगे, फिर केमिकल काइनेटिक्स उसके बाद फिर इसका जीओसी मैं करवाऊंगा। तब तक नोमेनक्लेचर कंटिन्यू चलता रहेगा। जैसे ऑनलाइन क्लास में नोमेनक्लेचर खत्म कर दूंगा पूरा, तो फिर मैं इसको बंद कर दूंगा। और बीच बीच में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करने के साथ साथ इसके नोमेनक्लेचर के रोज कुछ होमवर्क दूंगा, पाँच दस बीस प्रैक्टिस करते रहो करते रहो करते रहो। एक टाइम पे क्या होगा, जैसे मैं बता रहा हूँ, देखो अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो ना, तो ये आपने डायग्राम बनाए थे, ये बनाया था आपने, तो हो सकता है आप जनरली ऐसे इसका नामकरण किए होंगे। अब अपने मर्जी से क्या कर सकते हो, सी एल लगा दो, दिमाग लगाओ मैं क्या कहना चाहता हूँ। ये सी एल लगा दिया, सी एल लगा दिया, बी आर लगा दिया, नामकरण करो। यहाँ बी आर लगा दिया, नामकरण करो, बी आर लगा दिया, सी एल लगा दिया, नामकरण करो। यहाँ पे मैंने क्या करा, ध्यान से सुनो, एक निकाल दिया, सी एच थ्री लगा दिया, यहाँ सी एच थ्री लगा दिया, नामकरण करो, सी एच थ्री लगा दिया, करो, क्या दिक्कत है? अरे आपके अपनी दिमाग की उपज होनी चाहिए भाई, आई बात समझ में? थोड़ा सा दिमाग लगाओगे हजारों क्वेश्चन तैयार करके बैठ जाओगे। सिंपल सिंपल तैयार करो, सिंपल सिंपल बनाओ, बहुत भारी नहीं बन रहा, पहले सिंपल सिंपल बनाओ। इस सब में इतना अभ्यास हो जाना चाहिए कि देखते ही लगना चाहिए कि टू मिथाइल डाइपेंटेन ऐसे करना आना चाहिए पोजीशन के साथ। गलती हो गया क्या? एक दो तीन, हाँ टू थ्री डाई मिथाइल पेंटेन, ये फटाफट आना चाहिए, लेकिन वो अभ्यास करोगे तभी जाके होगा। आई बात समझ में? कोई दिक्कत बोलिए, ठीक है। तो ये मैं कह रहा था, चलो इसमें कोई बचा था? ये मैंने होमवर्क दिया था, वैसे टोटली होमवर्क था। चलो तो ये डिस्कस करते हैं फिर ये सब। बताइए इसमें नंबरिंग कहां से किया जाए? प्रिंसिपल चेन तो यही हो जाएगा। नंबरिंग यहां से करूं, देखो तो one two three four five six. चलिए नाम बताइए तो। वन पे मिथाइल, वन पे मिथाइल, फिर साइक्लो, छह कार्बन है तो और वन पे क्या हो जाएगा? इन। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हैं आप लोग। इसका बताइए, नंबरिंग इसमें कहाँ से शुरू करें? ठीक है, देखो यहाँ से करेंगे। आई बात समझ में? अगर आपको लग रहा है कि कहीं और से करेंगे तो आप सोचो, गलती कैसे हो सकता है बता रहा हूँ। देखो, अगर आपने यहाँ से किया तो जैसे आपके दिमाग में आ रहा होगा यहाँ वन कर देते हैं, यहाँ टू कर देते हैं, क्योंकि हो सकता है कोई ऐसे सोच रहा हो कि सर आप अगर यहाँ वन टू करोगे तो डबल बॉन्ड को वन मिल गया और ये सब्स्टिट्यूएंट को टू मिल गया। लेकिन ध्यान रखिए, जब भी आप नंबरिंग डालोगे ना तो डबल बॉन्ड का जो लोकेशन आपने दिखाया है, फिर उस डबल बॉन्ड को लेते हुए तब आपको आगे बढ़ना है। अगर आप वन यहाँ डाल रहे हो तो फिर टू यहाँ आएगा ही आएगा। ये खो खो का खेल नहीं है, कबड्डी का खेल नहीं है, छू के भाग गए। कबड्डी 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 कबड्डी। ऐसे नहीं करना है, गड़बड़ हो जाएगा भाई। एक बात समझ में? इधर नहीं कर सकते आप कि ये वाले डबल बॉन्ड वाले एक कार्बन को छुआ, कबड्डी कबड्डी। ऐसे नहीं कर सकते आप। तो आपको इधर से कबड्डी आना पड़ेगा। समझ आ रही बात? तो अगर ऐसे करोगे तो वन यहाँ तो फिर टू यहाँ आएगा, फिर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, ये साइड चेन कहाँ चला गया? सिक्स पे चला गया। तो सबको एज ए लोएस्ट लोकेंट देना होता है। तो आपके लिए क्या तरीका बेस्ट हो सकता है? इसको आप वन दे दो, फिर इसको टू, इसको क्या दे दो? थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। आया समझ में? क्लियर? एक लाइन यहाँ दिमाग में रखना है क्या? डबल बॉन्ड को जब भी काउंट करना है या नंबरिंग डालना है तो डबल बॉन्ड के एक एंड पर जो आपने नंबर दिया तो फिर डबल बॉन्ड को छोड़ना नहीं है, उसके वापस नहीं जाना, उसको ले करके तब आगे बढ़ना है। तो अब सबसे पहले साइड चेन का नाम बोलिए। Three methyl cyclo hex one ene, very good. चलिए cyclo methyl, sorry three methyl cyclo hex one ene, सही है? इसमें बताइए, बोलिए, यहाँ से करें, one two three four five six, बोलिए, four methyl cyclo hex one ene, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हैं आप लोग। इसका बताइए, सबसे पहले इसमें यह बताओ कि प्रिंसिपल चेन कौन होने वाला है, क्या बता सकते हैं आप? आप सभी लोग गलत नहीं है, क्योंकि आपने इसको कहा है प्रिंसिपल चेन डबल बॉन्ड वाला, याद आया? ये होगा प्रिंसिपल चेन। इसमें कार्बन एटम्स कितने हैं? एक, दो, तीन, चार। आई बात समझ में? इसमें कितने हैं? छह। फिर भी ज्यादा कार्बन वाला प्रिंसिपल चेन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मल्टीपल बॉन्ड इसके साथ था, मल्टीपल बॉन्ड इसके साथ नहीं था। क्लियर? तो ये प्रिंसिपल चेन हो गया। तो ये क्या बना? Side chain. नंबरिंग हमने इधर से क्यों किया बताइए? नंबरिंग करते वक्त सबसे पहले प्रायोरिटी किसको दिया जाता है अगर फंक्शनल ग्रुप नहीं हो तो? मल्टीपल बॉन्ड को। इसलिए हमने यहाँ से शुरू कर दिया। तो वन टू थ्री फोर। अब आते हैं फोर पे, क्या दिख रहा है आपको? ये साइक्लोहेक्साइल। क्या है ये? साइक्लोहेक्साइल। साइक्लोहेक्साइल। तो क्या लिखेंगे बोलिए? फोर पे लिखिए साइक्लो हेक्साइल और बताइए, इस मेन चेन में कितने हैं? ब्यूट चार कार्बन है और वन पे क्या है? इन। तो four cyclohexyl but one ene. कितने लोगों का सही है ये? चलिए, ठीक किया जाए। Four cyclohexyl but one ene, इसमें बताया जाए। बाय डिफ़ॉल्ट इस क्वेश्चन में एक मिस्टेक है। इस क्वेश्चन में ये मिस्टेक है, एक चीज़ छूटा हुआ है बस, और मैं चाहूँगा कि वो चीज़ मैं इसमें ऐड करने जा रहा हूँ और आप अभी के अभी राइट नाउ इसका नामकरण खुद से करेंगे। किया जाए? हो गया? चलो क्या लिखे बताओ। एक सेकेंड। हम्म क्या लिखा? सिक्स साइक्लोहेक्सेन हाँ हाँ। तो ब्यूट ई एन ई ऐसा। चलो इससे अलग किसी का? बोलिए हाँ बोलिए। Five but five but three ene enyl ऐसे। हाँ। इसको ब्रैकेट पूरा ये वाला हाँ। Cyclo hexene H E X E N E ऐसा आप कह रहे हो। वन इन हाँ ठीक है। वन है तो हेक्सीन भी बोल सकते हो आप। हम्म बोलिए। इसमें देखो कुछ और चेंज करना चाहते हो। इस वाले में, इस वाले में। यहाँ फोर हो जाएगा। और मुझे लग रहा है यही सही है। आपने जो नंबरिंग किया है ना, जिस तरीके से घुमा है उसका थोड़ा उल्टा घूम जाओ। अगर लोएस्ट, उससे भी लोएस्ट पॉसिबल है तो हम क्यों नहीं देंगे? सोचिए सोचिए। आ गया? तो फोर पे ब्यूट थ्री इनाइल। अच्छा लगा कि कम से कम आप लोग ये पकड़ के बैठे हो, ये याद रखे हो। साइक्लो हेक्स वन इन।
चलिए चलिए। सबसे पहले तो बात आती है किसकी? प्रिंसिपल चेन की। तो प्रिंसिपल चेन कौन होगा बताओ? साइक्लिक वाला। अच्छा अभी अभी तो आप लोग कह रहे थे कि सर इसमें डबल बॉन्ड है तो ये प्रिंसिपल चेन तो इसमें तो दोनों में है तो फिर कैसे डिसाइड कर लिया आपने? हाँ number of carbon chain number of carbon atoms तो इसमें कितने कार्बन का ये चेन है? छह का। और ये कितने का था? चार का। तो ये हमारा होगा इस बार प्रिंसिपल चेन और अगर ये हो गया प्रिंसिपल चेन तो ये हो गया हमारा साइड चेन ठीक है? और प्रिंसिपल चेन से जुड़ा हुआ जो फ़र्स्ट कार्बन होता है भैया, उसी को बोलते हैं वन डैश या वन। ये रहा टू डैश, ये रहा थ्री डैश और ये रहा फोर डैश। क्लियर है? अब आते हैं सबसे पहले साइड चेन का नाम लिखते हैं। तो ये है क्या? अरे बोल अच्छा इसमें नंबरिंग कर लो पहले। इधर से किया जाए, यहाँ पे वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। अगर यहाँ से आप करेंगे तो वन, टू, थ्री, फोर, इसी को फाइव मिल जाएगा। तो लोवेस्ट इधर से पॉसिबल है, इधर से नहीं। क्लियर? तो अब करो, इसका नामकरण करोगे? सबसे पहले ये हमारा साइड चेन हो गया, इसको पकड़ो और लिख डालो। क्या लिखा जाए? फोर पे क्या है बताइए? चार कार्बन की चेन है ना, तो बोलो ब्यूट थ्री डैश पे इन है और यहाँ सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड है, तो क्या लगाने के लिए बताया गया था? वाई एल। तो but three dash enyl, clear है? और अब इसमें आ जाओ, साइक्लो छह कार्बन है तो हेक्स और वन पे है ये, तो क्या करेंगे? क्लियर? तो साइक्लो हेक्स वन इन। चलो इसका करें। इसमें प्रिंसिपल चेन आपने किसको सेलेक्ट किया? इसमें प्रिंसिपल चेन आपने किसको सेलेक्ट किया? असाइक्लिक, ये वाला। कारण बता सकते हो? कारण बता सकते हो? क्योंकि इसमें मल्टीपल बॉन्ड हमको दो मिल रहे हैं। प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट करते वक्त हम इस बात पे ज़्यादा ध्यान देते हैं कि सबसे पहले फंक्शनल ग्रुप मिले, उसके बाद हमको मल्टीपल बॉन्ड्स मिले, और ये सब किसमें? हायर नंबर में, अधिक से अधिक संख्या में मिले, इस बात का भी ध्यान रखना है। तो ये वाला प्रिंसिपल चेन हो गया, ये क्या हो गया हमारा? साइड चेन हो गया। तो वैसे नंबरिंग पहले कर लो, यहाँ से शुरू करें, वन टू थ्री फोर और ये क्या आया? फाइव। क्लियर है?
ये हो गया फाइव। अब बताइए फाइव पे जो आपको साइड चेन दिख रहा है, ये साइक्लोहेक्साइल तो नहीं है, साइक्लोहेक्साइल नहीं है, तो इसमें थोड़ा तामझाम करना पड़ेगा। तो मेन चेन से जब ये जुड़ा है तो इसका जो पहला कार्बन है इसको आपको देना है वन डैश। सर सर इसमें डबल बॉन्ड पे ध्यान नहीं देंगे? नहीं भाई, चाहे साइड चेन कैसा भी हो, ध्यान से सुन लो जो कह रहा हूं, आपको लग रहा है कोई इंपॉर्टेंट नहीं है इस बात का, लेकिन है, ध्यान से सुनिए, आगे बहुत काम आने वाली है। चाहे साइड चेन कैसा भी हो, में डबल बॉन्ड आ जाए, ट्रिपल बॉन्ड आ जाए, मल्टीपल बॉन्ड आ जाए, साइक्लिक आ जाए, असाइक्लिक जैसा भी आ जाए, प्रिंसिपल चेन अगर आपने एक बार सेलेक्ट कर लिया तो उस प्रिंसिपल चेन से जो कार्बन पहला जुड़ा है उसी को नंबर आपको वन देना है, वही आपका वन डैश है। क्लियर? अब इसके बाद आपको अगर नंबरिंग डालनी है तो ये ध्यान रखना है कि ऐसे नंबरिंग डालो कि उसमें जो आपका साइड चेन, साइड चेन में जो साइड चेन दिख रहा है या जो मल्टीपल बॉन्ड दिख रहा है उसको लोवेस्ट लोकेंट मिले। आई बात समझ में? तो अब आप कर सकते हो वन डैश अगर ये है तो यहाँ अगर टू डैश करोगे तो फिर ये थ्री डैश, ये फोर डैश पे आएगा, लेकिन यहाँ वन डैश इधर आओ तो टू डैश और ये थ्री डैश, तो इधर से लोएस्ट मिलेगा, तो इधर से नंबरिंग करना बेटर है। तो ये हो जाएगा टू डैश, ये हो जाएगा थ्री डैश, ये हो जाएगा फोर डैश, ये हो जाएगा फाइव डैश और ये हो जाएगा सिक्स डैश। क्लियर? सबसे पहला नाम किसका लिखते हैं बताइए, बताइए? साइड चेन का। तो लिखा जाए ये सब साइड चेन किस पे है बता सकते हैं? फाइव पे है। फाइव पे जो आपको साइड चेन दिख रहा है वो क्या दिख रहा है? बोलो बोलो। साइक्लो कितने कार्बन है इसमें? छह कार्बन है, तो साइक्लो हेक्स और बोलो, हाँ वेरी गुड। थ्री डैश पे क्या होगा? इनाइल। क्या होगा? थ्री डैश पे क्या होगा? इन होगा। वाई एल आपने इसलिए लगाया क्योंकि ये जो साइड चेन जो साइक्लिक है या असाइक्लिक है वो प्रिंसिपल चेन के साथ सिंगल बॉन्ड से अटैच है, इसलिए आप वाई एल लगा रहे हो। क्लियर? आगे बढ़े तो इसकी कहानी हो गई खत्म। आई बात समझ में? अब आते हैं इस पे, तो इसके लिए वर्ड रूट क्या होगा बताओ? पांच कार्बन है तो पेंट। फिर बताओ डबल बॉन्ड कितने हैं? वन पे और एक थ्री पे है, तो one one comma three di E N E चलेगा। और जब भी वन डिग्री सफिक्स के पहले डाई ट्राई टेट्रा आता है, हम लोग क्या करते हैं, ये जो वर्ड रूट होता है उसके साथ एक एक्स्ट्रा वर्ड ऐड किया जाता है, एक्स्ट्रा अल्फाबेट ऐड किया जाता है और उसका नाम क्या है? ए। तो क्या हो जाएगा ये? पेंटा। तो पूरा इसका नाम होगा फाइव पे cyclo hex three dash enyl penta one three di ene. ये कितने लोगों का सही था? चलिए बढ़िया, कोई बात नहीं, धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। बहुत अच्छा बनाया आप लोग।
किया जाए। प्रतीक, बनाओ। 45 एक्चुअल में ये क्वेश्चन नहीं है। 45 में जो क्वेश्चन है मैं आपको दे रहा हूँ। हालाँकि ये तो साइक्लोहेक्सेन है। 45 मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ यहाँ पे। ये है। 45 आपका ये क्वेश्चन है। हो गया क्या? चलो, बताओगे नंबरिंग आपने किधर से डाला? इधर से। One, two, three, four, five, six, seven. चलेगा? क्या लिखा आपने बताओ? हाँ? किसी ने बोला हेप्टा। हेप्ट नहीं बोला, देखो हेप्टा बोला सीधे और बढ़िया बोला। क्या बोला? हेप्टा। अच्छा बोला, हेप्ट में ए लगा दिया, क्योंकि पता है उसको, दिख रहा है। तो हेप्टा बोलो, one comma three comma five tri क्या? इन। तो ये वन डिग्री सफिक्स है, इसके पहले डाई ट्राई टेट्रा तब जब भी आता है तो ये वाला जो ए है वो ऐड हो जाता है। दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है? क्लियर? चलो, अब पता है मुझे आपको अगर प्रैक्टिस करवाना होता, मतलब एक है कि आप खुद से कर सकते हो और नहीं कर रहे हो, और प्रैक्टिस करवाना हो मुझे ना, तो मैं आपको बहुत बेसिक बेसिक सवाल दे सकता हूँ। जैसे इसका नामकरण करो, खूब करो, पाँच मिनट करवा देता हूँ, करो करो, मज़ा आएगा करने में। लेकिन अब ये सब सबके सही होने चाहिए, आसान आसान दे रहा हूँ, सबके सही होने चाहिए। तुम रात को सही टाइम पे सोते नहीं हो? नींद तुम्हें आ रही है? नहीं, रेगुलर तुम्हारे क्लास में क्लास में तुम्हें नींद आती है। हाँ, टाइम से सो जाया करो। रोज़ किताब पे आके लौटा रही है वो, वो करते करते वो हम आ जा रही, गिर जा रही है वो, किसी तरह झेल रही है। ऐसे पढ़ाई होगा? अब ट्वेल्थ क्लास में ये सब आप लोग सोचते नहीं हो। चलो, नाम लिखा आपने, नंबरिंग किधर से बताओ। One two three four five, इधर से किया ना आपने? बताओ बताओ क्या लिखा। टू मिथाइल, हाँ पेंट टू इन, सही है, क्या दिक्कत है? यहाँ पेंट टी छूट रहा है, सही है। चलो एक और, और करके दिखाओ।
जल्दी जल्दी। मेरी तरह मेरी तरह। जा, क्या हुआ जी? आया? ब्यूटा वन थ्री डाइन आया? कितने लोगों का आया ब्यूटा वन थ्री डाइन? ठीक। क्या हुआ अंकिता, नहीं आया तुम्हारा? आया था? हाँ तो डी एक्स हाथ उठाओगे तो क्या होगा? थोड़ा डेल्टा एक्स उठाओ। ठीक है? डी एक्स मत उठाओ। चलो, अगला, ये करना जरा। इधर देखोगे तो आंसर मिल जाएगा। पेंट टू आइन, कितने लोगों का सही था? देख के नहीं ना बनाया? चलो, क्वेश्चन झट से नोट करना, वरना मैं सीधे आंसर पे आ जाऊँगा। अब वेट नहीं करूँगा मैं। यस भैया आए हैं, ये करना। एक्स, इधर नंबरिंग वंबरिंग कुछ नहीं किया। कितने लोगों का गलत हुआ? गलत हुआ होगा, पक्का हुआ होगा। सच बताओ, मैं चेक करूँगा कॉपी। एक आदमी गलत और दो उधर तीन। कितने बढ़िया से हाथ उठाओ आप लोग। अच्छा कितने लोगों का सही हुआ ये हाथ उठाओ? कल ही हमने पढ़ाया था कि अगर डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड अगर वन वन पे दिखने लगे तो अल्फाबेटिकल चले जाना। तो ये ई एन ई है, ये वाई एन ई है, पहले ही आता है फिर बाद में वाई आता है। तो नंबरिंग आपने उधर से क्यों डाला? इधर से होगा भाई one two three four five six. अब फाइव कहाँ गया तुम्हारा? यहाँ पे? अच्छा यहाँ पे, हाँ हाँ तुम क्या बोल रही हो? बोलो बोलो। एक वो, हाँ बोलो। वही तो बोल रहा हूँ, उधर से नहीं करना था। और बोलो क्या समस्या है? पलक पलट, पढ़ाई पे ध्यान दे। <laughs> क्या कर रही है तू? तुम लोग अपने मंत्र मुग्ध है, हैं? जैसे वो सब दुगो है लैला मजनू, तुम लोग भी लैला मजनू अपने में दोनों है। इसे को दुनिया से कोनो मतलब नहीं रहता है। हाँ अब पढ़ाई पे ध्यान दे लो यार, तुम लोग क्लास में बैठे हो, गजब वाले इतना बोलते हैं तुम लोगों को।
चलो, बताओ बताओ, क्या करूँ इसका? सही है? अरे ऐसे करना था। सोचो सोचो, बेसिक बेसिक करा रहा हूँ अभी तो। चलो चलो, ये करके बताओ जल्दी से। और भी नीचे आ गया मैं। तुमको बड़ा खुशी मिलता है ये सब ना। ये ये, अनिमा अनिमा। हाँ, तुम्ही को बोल रहे हैं। हाँ किसी का क्लास लग रहा तो इसको बड़ी मज़ा आता है। अरे, कभी तुम लोग इसको पकड़ो बड़ी यार। बाहर कोटा दो इसको। चलो, हो गया। मैं कितना बोलूँ, हिंट्स देता हूँ तुम लोगों को, बाकी बात <laughs> तुम्हारा काम है। बोलो बोलो, हो गया? कितना आया बताओ? Two two dimethyl butane. Two two dimethyl? कितने लोगों का सही है? हाथ उठाओ। टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन। फिर नंबरिंग इधर से कर दिया सबका। अरे वन टू थ्री पे, वन टू पे दिख रहा है इधर यार। मिथाइल है मिथाइल है। तो दोनों दो पर है, दो दो। बुझा रहा है। ये सब ये सब कुछ वीडियो में नहीं रहेगा, सब हम कट कट कर हटा देंगे। बस प्रैक्टिस। अच्छा हाँ अगर किसी के पास टाइम हो और यही नोमेनक्लेचर और प्रैक्टिस करना हो तो कल सुबह आप साढ़े छः से आ सकते हैं। क्लास एलेवेंथ वाले ऑनलाइन करते हैं, यही क्लास आप लोग जो ट्वेल्थ में भी कर रहे हो तो वो लोग एलेवेंथ करते हैं तो उन लोगों का मैं क्लास ऑफलाइन केमिस्ट्री नहीं पढ़ा रहा हूँ, ऑनलाइन ही पूरा सिलेबस पढ़ाऊंगा। तो अभी ऑर्गेनिक उन लोगों का भी चल रहा है, तो उन लोगों का क्लास में डिस्कशन होता है, जैसे अलग से एक्स्ट्रा बुला करके। तो अगर आप चाहें तो आ सकते हैं, उसमें सब बेसिक बेसिक और डिस्कशन होगा। अगर आपका ठीक है तो कोई ज़रूरी नहीं है, देख लेना अपना। चलो ये बनाओ ये बनाओ। आ, क्या हुआ, हम लिख दें? ना कजरे की धार, ना मोतियों की हार, ना कोई किया मिलाओ मिलाओ, कितने लोगों का सही है? हाथ उठाओ। सही है? अब देखो नंबरिंग भी नहीं हम लोग कर रहे हैं। नंबरिंग कहाँ किधर समझ में आ रहा है ना, किधर से हो रहा होगा? इधर से हो रहा होगा। सही है? क्या है जी? अरे बड़ा सा था वो। हाँ।
<laughs> चलो, लिखो। सबसे पहले तो एस के वाई के चक्कर में सब कोई नंबरिंग इधर से कर देगा, गलत हो जाएगा। <laughs> नंबरिंग इधर से होगा नहीं। <laughs> कितने लोग नंबरिंग इधर से कर चुके हैं, हाथ उठाओ, <laughs> गलत है। ये नहीं दिख रहा है कि one two three four five पे सब्सटीट्यूएंट मिलेगा, इधर देखो तो वन टू पे ही मिल गया मिथाइल। फिर से करो, फिर से करो। ये अच्छा हुआ कहीं बता दिया, वरना फिर पूरा नाम गलत होता। नंबरिंग इधर से करो, वाई के तरफ़ से। देखो, नंबरिंग तब इग्नोर करो जब आपको पूरा अभ्यास हो चुका है, नहीं तो नंबरिंग करो, आराम आराम से करके बनाओ। चलो, मैं लाइट ऑफ़ कर देता हूँ। क्या अब इसमें मैं तुम लोगों को प्रैक्टिस ही करवाता हूँ, बस यही सब। आज सारा बेसिक ही प्रैक्टिस कराऊँगा, चलो।